Computer itself hardware का मजमूवा है, बहुत सारे hardware मिल के काम कर रहे होते हैं, software वो intangible होता है, आप उसको test तो नहीं कर सकते हैं, बट आप उसको देख जरूर सकते हैं आज हम देखेंगे कि computer क्या चीज है और इसका introduction हम देखेंगे Computer basically एक electronic device है, electronic से मुराद क्या हुआ, कि ये एक बिजली पे या बर्की आला है, जो कि इसका काम क्या है, input लेना, उसको process करना और उसको output में convert करना ये major task हैं इसके, लेकिन इसके कुछ secondary task भी हैं, जिसके अब भी हम बात करेंगे Computer की major दो चीज़े हैं, जो कि जिसको हम इसको broadly discuss करेंगे Number one, software, Number two, hardware Software क्या चीज़ है, आप देखते हैं, आप अपने mobile को अगर कभी smartphone यूज़ करें या फिर आप अपने laptop को open करते हैं, या भी इस वकत आप लोग video देख रहे हैं किसी mobile पे या फिर किसी laptop पे देख रहे होंगे अपके सामने Google Chrome या आपने जिस भी browser में इसको खोला हुआ है वो itself एक software है आपके सामने YouTube इस वकत जो website है, वो खुली वी है itself, it's an web application, एक web application है और ये software ही है, जिसको आप touch तो नहीं कर सकते, लेकिन आप देख जरूर सकते हैं अगर आप hardware की बात करें, तो वो तमाम चीजें जो आप computer की, जिनको आप touch कर सकते हैं like आपका mobile है, आप mobile का button प्रेस करते हैं, उसको on करने के लिए that's an hardware, आप keyboard के buttons प्रेस कर रहे हैं, that's an hardware आप mouse को move कर रहे हैं, आप camera को touch कर सकते हैं, screen को touch कर सकते हैं, that's hardware so I think आपको ये difference समझा आगी होगी, कि software और hardware में difference क्या है software वो intangible होता है, आप उसको touch तो नहीं कर सकते, बट आप उसको देख जरूर सकते हैं उसकी बहुत सारी applications भी है, इसको हम आगे detail में discuss करेंगे कि software की types क्या है फिलहाल हम अभी hardware के बारे में बात करते हैं, computer itself hardware का मजमूँआ है बहुत सारे hardware मिल के काम कर रहे होते हैं, ताकि हमारा जो task का input को output में trace किया जा सके So first of all, आपके सामने जो major hardware जो आपको नजर आ रहा होता है computer का, अगर आप computer देखते हैं, अपने labs के अंदर, school की या फिर आप कहीं पर भी computer पढ़ा देखते हैं, आपके सामने एक screen होती है, वो LCD की सुरत में भी हो सकती है, वो monitor भी हो सकता है उसके लावा आपके पास keyboard होता है, आपके सामने एक mouse होता है, और उसके लावा आपके पास एक CPU होता है, तमाम की तमाम चीज़ें connected होती हैं उस CPU के साथ, और CPU के अंदर ये तमाम hardware को assemble किया गया होता है Students, ये सारे hardware मिलके काम करते हैं, ताके आपके जितने भी टास्क हों उसको perform किया जा सके So, अगर हम बात करें hardware, ये CPU के अंदर क्या चीज़ होती है, सबसे पहले तो ये देखते हैं, कि CPU stand किसलिए करता है, Central Processing Unit होता है अब इसमें क्या चीज़ें होती हैं, सबसे पहले तो motherboard आ जाता है, ये motherboard एक ऐसी चिप है, जिसके उपर तमाम के तमाम hardware जो है, वो assemble किये जाते हैं मिसाल के तोर पे, RAM, hard disk, तमाम की तमाम ports वहाँ पे available होती है, यानि in short, जितने भी आप hardware connect करते हैं, आप उसी जगा पे उसको connect कर रहे होते हैं सो एक छोटा सा introduction था, जो के मैंने software और hardware के बारे में आपको बताया, software की भी इसी तरीके से बहुत सारी examples है, आप लोग रोज games खेलते होंगे mobile के अंदर, आपने YouTube खोला, आपने Google Chrome खोला, आप अपने messages के लिए WhatsApp यूज करते हैं, ये तमाम की तमाम applications हैं, software, इसको software ही हम सो अभी जो हमने summarize में करता हूँ, ये सारे content को जो अभी हमने पढ़ा, इसको सीखा है, उसमें हमारे पास सबसे पहले computer, एक electronic device है, जो के input को output पे trace करती है, after processing, और इसके अंदर दो चीज़े हैं, एक software होता है, और एक hardware होता है, software वो तमाम चीज़े हैं, जिसको हम touch नहीं कर स सकते हैं, जो के हमारे software को भी run कर रहे होते हैं.